Ujjain तराना शहर के करीब दस किलोमीटर दूर स्थित गौशाला में सैकड़ों की संख्या में गायें पाली जाती है। जहां इस समय जबरदस्त ठंड पड़ रही है, वहीं गायों के लिए भी ठंड से बचने के लिए गुड़ तेल खली में मिलाकर दिया जा रहा है ताकि गायों को ठंड न लगे और वो निरोगी रहे, बीमार न हो। वहीं गौशाला में निःशुल्क गायें कोई भी लेकर जा सकता है दूध के लिए, ताकि वो अपने परिवार के साथ गाय का दूध स्वस्थ और निरोगी रहे और लोगों का रुझान गाय के दूध की तरफ बढ़े। दूध वाली गाय निःशुल्क दी जाती है और वह गाय दूध देना जब बंद कर देती है तो गौशाला में वापस छोड़कर जाना पड़ता है। उज्जैन से वीरेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।
बताइए क्या नाम है आपका और कहाँ पर रहते हैं आप?
मदन लाल पाटीदार,
जी। बाबूजी, आप कहाँ से गाय को ले गए थे और किस प्रकार से?
शिक्षक, कचनारिया, तहसील तराना, जिला उज्जैन।
जी।
मैं राष्ट्रपति अवार्ड शिक्षक हूँ।
हम्म। जी। अ, सर, कहाँ से गाय को आप ले गए थे और किस प्रकार से गाय का दूध का सेवन किया जाता है और क्या फ़ायदे होते हैं गाय के दूध के?
गाय का ऐसा है, गाय को गाओ विश्वस मातरम।
जी।
गाय एक ऐसी माता है, न केवल मालवा के लोग बल्कि इसको विश्व का मानते हैं, क्योंकि इसके दूध बड़ा गुणकारी होता है। दूध अनेक प्रकार के होते हैं, पर जो गाय का दूध है वो अपने आप को अलग महत्व रखता है। और ऐसा कहते हैं कि गाय चलता फिरता तीर्थ है और इसमें तैंतीस करोड़ देवता का वास है, ये तो सब हम लोग जानते ही हैं। परंतु यह एक ऐसा तीर्थ है जो अलग से हमको कहीं धन या पैसा खर्च करके जाना नहीं पड़ता है, स्वतः हमें दर्शन के लिए उपलब्ध हो जाती है। जो गाय की सेवा करता है वो स्वतः ही स्वास्थ्य वर्धक उसको लाभ होता है। गाय के जो जिसको कह सकते हैं हम, जहाँ निवास रहता है वहाँ अगर वो वहाँ सोता है तो कोई बीमारी भी अनेक प्रकार की अगर आती है तो वो भी दूर हो जाती है। ऐसा हाँ, दूध हम गाय का रखते हैं और गाय का हमारा प्रयास रहता है कि हमारे तीसरी पीढ़ी के बच्चे बच्ची को भी देसी गाय का ही दूध पिलाया।
आप गाय के दूध का सेवन कर रहे हैं घर में बच्चों के साथ? बस। बाबूजी, बताइए ये जो गौशाला है इसका क्या नाम है और कितनी गायें यहाँ पर रहती हैं और जैसे अभी ठंड चल रही है तो किस प्रकार से गायों को बचाया जाता है, रख रखाव किया जाता है और क्या रहता है?
गौशाला का नाम है राधा कृष्ण गौशाला समिति इटावा। दूसरा जो गाय के बचाने की ठंड का है, इसमें तेल और गुड़ और खली और चापड़ अपने ये दलिया यहीं चक्की से बना करके उसमें मतलब जैसे सौ गाय है तो सौ गाय में ढाई किलो लगभग सभी को एक ढाई किलो मतलब ढाई कुंटल रोज मिलाना चाहिए। इस प्रकार का करके वो गाय के सुपले में मिला करके एक टाइम वो देते हैं और शाम के टाइम सभी को चरी देते हैं। जो चरी है ये अपने गन्ना चरी बोलते हैं, वो गन्ना चरी देते हैं। और लगभग पच्चीस किलो लेते हैं सौ गाय के बीच में चापड़ और एक बोरी खली की और उसके बीच में बीस किलो एक गुड़ का डिब्बा, ऐसा कुल मिला करके और उसमें बारह किलो तेल, ये डिब्बा रखा खाली बारह किलो तेल उसमें सब मिला करके ना पूरा कंप्लीट करके गाय माता को देते हैं।
किस प्रकार से गुड़ और तेल खिलाने से ठंड से बचा जा सकता है और किस प्रकार से निरोग रहती हैं गायें?
ठंड उनको वो ठंड से भी बचती है, दूसरी कोई बीमारी नहीं होती है। और तीसरी बात यह है कि जो गाय का जो ग्यावन भी रहती है वो दूध वाली रहती है, उनका दूध भी अच्छा बनता है जिससे पेट अच्छा बनता है, और जो ग्यावन गाय रहती है उनका बछड़ा अच्छा बनता है।
अच्छा, ये हर वर्ष ठंड में आप लोग व्यवस्था करते हैं?
ठंड में ये चार महीने ये देते हैं बिल्कुल।
अच्छा,
आपने नवंबर से लगा करके फरवरी तक पूरा चार महीने तक ये चलाते हैं। उसके बीच में फिर खली।
क्या नाम आपका?
कैलाश पाटीदार, विश्व हिंदू परिषद।
अच्छा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।